नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हम लेके आए हैं ऑडियो बुक संगोरी चैनल पर नई ऑडियो बुक। आज इस ऑडियो बुक का नाम है the richest man in Babylon summary. The richest man in Babylon, Babylon ka sabse amir aadmi. इस पुस्तक में नई कहानियों के माध्यम से अमीर और सफल बनने के तरीकों सिखाया गया है। हर कहानी पैसे को बचाने और सही तरीके बताती है धन को उपयोग करना की। ये पुस्तक जीवन का वो ज्ञान देती है जिसे सीख करके एक आदमी भी अमीर बन सकता है और खुशी से अपना जीवन जी सकता है। पर एक बात ध्यान में रखें, अमीर बनने का कोई शॉर्टकट नहीं होता है। शॉर्टकट से कमाए पैसों से बना अमीर इंसान जल्द ही उन पैसों को गंवा देता है। इसलिए इस पुस्तक से ये आशा ना रखें कि आपको कोई अमीर बनने का शॉर्टकट मिलेगा। हाँ, ये उन खास बातों को सिखाती है जिसे इंसान अपनी आदत में डाल ले और लगातार उन नियमों का पालन करें तो वो अमीर जरूर बनेगा, जिससे फिर सौभाग्य और समृद्धि हमेशा आपके साथ रहेगी। बेबीलोन का सबसे अमीर आदमी की कहानी। कई वर्ष पहले बेबीलोन में एक अरकाद नाम का आदमी रहता था। वो बेबीलोन का सबसे अमीर आदमी था। जितना वो धनी था उतना ही वो दयालु भी था। वो बहुत उदार दिल से ज़रूरतमंद लोगों को दान देता था। दान देने के बाद भी उसके धन में कमी नहीं होती थी, बल्कि धन दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही थी। ये सब देखकर एक दिन उसके पास कुछ लोग आए जो अरकाद के मित्र थे, पर वो मित्र बहुत गरीब थे। उनका जीवन का गुजारा बहुत मुश्किल से हो रहा था। वो अरकाद से अमीर बनने का राज जानने आए थे, क्योंकि कई वर्ष पहले अरकाद भी गरीब था। उसमें कुछ खास प्रतिभा भी नहीं थी, बल्कि मित, बाकी मित्रों की तरह वो भी एक जैसी ही पढ़ाई की थी और काम भी उन्हीं की तरह करता था। फिर वो इतना अमीर आदमी कैसे बन गया? यही सवाल लेकर उसके मित्र उसके पास आए और आग्रह किए कि उन्हें भी अमीर बनने का तरीका बताए। अरकाद इस बात से खुश हुआ कि उसके साथी अमीर बनना चाहते हैं और उससे इसका ज्ञान लेने आए हैं। तब उसने उन्हें अपनी अमीर बनने की कहानी सुनानी शुरू की। वो बोला, कई वर्ष पहले जब वो युवा था, वो बहुत मेहनत करके अपनी आजीविका चलाता था तो अमीर बनने के सपने देखा करता था, पर वो चाहे जितनी भी मेहनत करे उसके जीवन और हालात में कोई सुधार नहीं आ रहा था। एक दिन काम के दौरान वो एक अल्केमिस्ट से मिला जो बेहद अमीर थे। अरकाद ने उसे निवेदन किया कि वो उसे अमीर बनने का तरीका सिखाए। अरकाद की जिज्ञासा से देखकर अल्केमिस्ट खुश हुए और उसे अमीर बनने का सबसे पहला नियम बताया। अमीर बनने का पहला नियम अपनी आमदनी से हमेशा दस परसेंट बचत करना। सुनने में ये बहुत नियम सरल लगता है, पर हकीकत तो यह है कि यह नियम अमीरी की बुनियाद रखता है। अरकाद ने इस नियम का पालन किया और एक साल तक अपनी आमदनी का दस परसेंट बचाता रहा, जिससे उसके पास काफ़ी धन इकट्ठा हो गया। पर उसने उस धन को एक गलत निवेश में लगाकर गंवा दिया। अल्केमिस्ट के समझाने पर और अपनी गलती से सीख कर उसने जो ये दस परसेंट का जो बचाता रहा उसे इकट्ठा किया। अल्केमिस्ट के समझाने पर अपनी गलती से सीखने के बाद में वो अपने पैसे फिर से पैसे बचाने लगा और सही जगह पर सही लोगों से ज्ञान लेकर निवेश करने लगा, जिससे फिर उसकी बचाई धनराशि उससे अधिक कमा कर धन देने लगी। कई वर्ष बाद उसके धन के प्रति ज्ञान, मेहनत और लगन से प्रभावित होकर अल्केमिस्ट ने अरकाद को अपना पार्टनर बना लिया। बाद में फिर अल्केमिस्ट के वसीयत से भी कुछ हिस्सा उसे मिला, जिसके फिर से उसके धन में अधिक वृद्धि हुई। अपनी मेहनत, सूझबूझ के लिए फैसलों की वजह से अरकाद धीरे धीरे एक अमीर बन इंसान बन गया। अरकाद की इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि अपने आमदनी का हमेशा दस परसेंट हिस्सा बचत करें और सही लोगों से जानकारी लेकर उसे निवेश करके बचत वाले धन से और अधिक धन कमाएँ और ये कुछ वर्ष में बढ़कर आपको अमीर बनाता जाएगा। अरकाद की कहानी तथा इस पुस्तक से अन्य कहानी कहानियों के माध्यम से हमें ऐसे कुछ मुख्य बातें सीखने को मिलेगी जिसे अमीर बनने के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए जानते हैं अमीर बनने के मुख्य नियम में से धन के छः नियम। अमीर बनने रहने के लिए six rules. Rule number one, अपनी आमदनी का दस परसेंट हमेशा आप खुद को पे करें। दस प्रतिशत बचत करें, चाहे आपकी आमदनी कम हो या ज़्यादा। हर महीने सबसे पहले खुद को पैसा देना सीखें। महीने भर की आमदनी से दस परसेंट अपने लिए बचा के रखें। जब आप कहोगे कि हमारे खर्चे ज़्यादा हैं, इतनी आमदनी होती नहीं है जिससे खर्चे पूरे हो सके, तो बचत कहाँ से कर पाएंगे। मगर सच बात तो यह है कि इंसान की आमदनी जितनी बढ़ती है, खर्चे भी उतनी बढ़ती है। हमेशा इनकम खर्चों से कम ही लगेगी और अगर आप कम इनकम में बचत करना नहीं सीख पाते तो आप ज़्यादा आमदनी में भी बचत करना नहीं सीख पाएंगे। इसलिए चाहे जितनी भी आमदनी हो, हर महीने अपने बचत खाते में दस परसेंट रखते जाएं। रूल नंबर टू, अपनी इच्छाओं पर नियंत्रण रखिए। ज़रूरी खर्चे और फिजूल खर्चों को समझे। इंसान की इच्छा असीमित होती है। जैसे ही कोई इच्छा पूरी हो जाती है, वैसे ही दूसरी इच्छा मन में जाग जाती है। जो व्यक्ति अपने ज़रूरी खर्चों, ज़रूरी इच्छा पूर्ति और फिजूल की ख्वाहिशों में फ़र्क को समझता है, वही अपने पैसों को खर्च सही तरीके से करना जानता है और उससे कभी कंगाली का सामना नहीं करना पड़ता है। इसलिए अमीरी का दूसरा कदम यह है मनी मैनेजमेंट, यानी इस फ़र्क को जानना, अमल में लाना कि कहाँ पैसे खर्च करना है और कहाँ नहीं। रूल नंबर थ्री, अपने बचत किए पैसों को सही जगह निवेश करें। रूल नंबर वन में हमने सीखा कि हर महीने अपनी आमदनी का दस प्रतिशत बचत करें और रूल नंबर तीन ये कहता है कि उन बचत की गई धनराशि को सही जगह पर इन्वेस्ट करें। निवेश से आपकी धनराशि आपको कई गुना अधिक धन कमा के देगी। छोटे अंतराल में हो सकता है आप ज़्यादा बचत ना कर पाए हों और आप सोचेंगे इस छोटे से रकम से मैं कैसे अमीर बन सकता हूँ, पर यहाँ मिरेकल दिखाता है कंपाउंड इंटरेस्ट, इस कंपाउंड इंटरेस्ट के ज़रिए और लंबे समय के साथ मिलकर एक छोटा सा निवेश भी कई गुना होकर आपको एक बड़ा भारी राशि वापस देता है। इसलिए लॉन्ग रन में मिलने वाले अच्छे इनकम को देखें और उसमें धन का निवेश करें। इसके साथ साथ अन्य क्षेत्र में निवेश का अवसर तलाशें। रूल नंबर फोर, पैसों की हिफाजत करना और अपनी जमा पूंजी को न गंवाना। पैसों को हिफाजत करने का अर्थ यह है कि अपने बचत किए हुए धन को सही लोगों, सही माध्यम के ज़रिए ज्ञान लेकर सही जगह पर निवेश करें ताकि आपका निवेश सुरक्षित रहे और ये आपको अधिक धन कमा के दे। गलत लोगों की सलाह या फिर जिसे उतना ज्ञान नहीं है उनसे पूछ कर गलत निवेश आपका पूरा धन को डुबो देगा, जिससे आपकी सारी जमा पूंजी चली जाएगी। कई बार लोग लालच में आकर ज़्यादा रिटर्न पाने के चक्कर में गलत जगह इन्वेस्ट कर देते हैं, जिससे उन्हें भारी नुकसान झेलना पड़ता है। ऐसे गलत कदम लेने से बचें। कोई भी पेड़ एक छोटे से बीज से पनपता है और कुछ समय बाद ही वो बड़ा होकर फल देता है। रातों रात अमीर बनने का शॉर्टकट नहीं होता है। जिन लोगों पर धन की बरसात कम समय में होती है वो ही तुरंत पैसों को गंवा भी देते हैं। इसलिए धन रूपी पेड़ को धीरे धीरे बढ़ने दें और निवेश से मिल रहे लाभ को कई अलग अलग जगह लगाकर और अधिक धन कमाने का जरिया बनाएँ। उसके बाद देखिएगा आपके पास अलग अलग स्रोत से धन की वर्षा होगी। सही ज्ञान का उपयोग करके सही समय पर सही फैसले लेने वाले व्यक्ति ही अपने जीवन में धन को आकर्षित करते हैं। रूल नंबर फाइव, हमेशा नई चीज़ें सीखते रहना, सही ज्ञान लेते रहना। समय हमेशा बदलता रहता है, समय के साथ चीज़ों की ज़रूरत भी बढ़ती घटती रहती है। अगर कोई व्यक्ति लगातार सही चीज़ों का ज्ञान लेता रहता है और अन्य एक्सपर्ट लोगों से सीखता रहता है, वही समझ पता है कि कब कहाँ निवेश करना और कहाँ नहीं। इसलिए अपने अंदर सीखने की कला को विकसित करें। ये ज्ञान और सही सूझबूझ आपको अमीरी की ओर लेकर जाएगा। रूल नंबर सिक्स, टालम टोल की आदत को छोड़ें, सही अवसरों का लाभ उठाएँ। The richest man in Babylon पुस्तक में व्यापारी की कहानी बताई गई है, जिसने थोड़ी सी लापरवाही की वजह से अपने हाथ एक बहुत अच्छे से अवसर को गंवा दिया था। एक बार उसे एक इंसान मिला जो अपने भेड़ों को बहुत सस्ते दामों में बेचना चाहता था, क्योंकि उसे अपनी पत्नी के इलाज के लिए पैसों की जरूरत थी। पर रात का समय था और सौ भेड़ों को गिनना मुश्किल हो रहा था, इसलिए व्यापारी उस अवसर को सुबह तक टाल गया। पर सुबह होते ही हाट खुल गया और वो इंसान हाट में जाकर अन्य व्यापारी को सारे भेड़ बेच दिया और इसी तरह वो व्यापारी कम कीमत में अच्छे भेड़ों को खरीदने का मौका खो दिया। इस अवसर को खो देने वाली कई घटनाएँ लोगों के साथ होता ही है। वो अपने टालम टोल के आदत से बहुत सारे और अच्छे अवसरों को गंवा देते हैं और बाद में बहुत पछताते हैं। इसलिए इस टालम टोल के आदर से दूर रहे और अवसर मिले उसे तुरंत पहचाने। सारांश यही है कि बेबीलोन का अमीर आदमी पुस्तक का मूल बिंदु इस बात को दर्शाती है कि हमेशा हर माह अपने आमदनी का दस प्रतिशत बचत करो उन बचत के लिए। तो आपको बुक समरी कैसी अच्छी लगी तो आप इसको सब्सक्राइब करिएगा चैनल को और डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया जहाँ जाके इस बुक को परचेज कर सकते हैं।